प्यारे परीक्षा तो आप सभी का स्वागत है Teaching Pariksha पर, जहां पर मैं कुलदीप सर आप सभी का welcome करता हूं। सभी के लिए जो बच्चे यूपीटेट और supertet की तैयारी करने में बिजी है भाई साहब, उन सभी के लिए एक अच्छी गुड न्यूज निकल के आई है। एक, एक आशा की किरण निकल के आई है कि उत्तर प्रदेश में जो आगे जाकर यूपीटेट और supertet की वैकेंसीज निकलने की हम राह देख रहे हैं, उसके लिए एक आशा की किरण ये खबर निकल कर आई है, जो कि प्रयागराज के, अ, जो मुख्य संपादक है वहां पे उनके न्यूज़पेपर में छपाई गई है। यहाँ पे एक ऐसा लिखा गया है कि इसके पहले जो चार दशकों से जो यहाँ पे माध्यमिक विद्यालयों में प्राचार्यों उसी तरह से टीजीटी और पीजीटी की तैयारी करने कराने के लिए जो माध्यमिक शिक्षा सेवा आयोग था, माध्यमिक चयन शिक्षा आयोग था, और उसी तरह से जो कि आप सभी को पता है सिक्स टू ट्वेल्व के लिए तैयारी करवाते हैं, माने कि टीजीटी और पीजीटी दोनों भी इसमें आ गए। उसी तरह से जो महा महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर और प्राचार्यों की भर्ती कराता था वो था आपका, अ, उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग। कौन सा था? उच्चतर सेवा, उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग। इन दोनों का विलय किया गया है उत्तर प्रदेश में। अब इसका अर्थ क्या है? कुछ दिनों पहले जो स-, शासन के जो मुख्य सचिव थे, शासन के जो मुख्य सचिव थे जिनका नाम है सचिव गिरिजेश कुमार त्यागी जी, गुरु गिरिजेश कुमार त्यागी जी, उन्होंने कुछ दिनों पहले ये ऑर्डर निकाला था, निर्देश निकाला था कि ये करना चाहिए क्योंकि उत्तर प्रदेश में पिछले कई सालों से वैकेंसीज नहीं निकली है आपके शिक्षा विभाग में, और वहां पे वैकेंसीज पड़ी है, और उसी चयन आयोग को थोड़ा तेजी से काम करवाने के लिए उन्होंने क्या किया है, माध्यमिक शिक्षा चे-, सेवा चयन आयोग और जो उच्चतर शिक्षा सेवन आयोग है उन दोनों का विलय कर दिया गया है। अब विलय करने से इसमें फायदा यह हो जाएगा कि जितने भी वैकेंसीज रहेगी उन सभी को कैटर करेगा हमारा एक कॉमन आयोग, जिसका नाम रख दिया गया है, अ, श-, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग। इसका नाम रख दिया है उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग। माने कि यहाँ पे माध्यमिक, माध्यमिक और उच्च स्तर ये शब्द को हटाकर दोनों का विलय कर दिया, दोनों डिपार्टमेंट को एक कर दिया गया है। इससे जैसे कि मैंने आपको फायदा बोल दिया है पहले ही कि इतने दिनों से आप जो राह देख रहे हो कि supertet और uptet की न्यूज कब आएगी, ये एक आशा की किरण है। हो सकता है कुछ दिनों में इनका काम अगर तेजी से हो गया है तो कुछ दिनों में या एक आध महीने में हमें नोटिफिकेशन देखने को मिल सकती है, और इसके बारे में और भी बहुत सारे न्यूज आगे हमें देखने को मिल सकती है। इससे जो भी वह उस वर्ग में काम करने वाले कर्मचारी रहेंगे उनका भी फायदा हो जाएगा। उनका क्या फायदा होगा, जैसे कि व्यवहार जितने भी होंगे, व्यवहार रूप से जितने भी वहां पे, अ, गठित सदस्य रहेंगे या जितने भी वहां पे मेंबर काम करने वाले, उसके अंडर आने वाले जितने भी आ, आपके लोग रहेंगे डिपार्टमेंट के, उन सभी का व्यवहार एक ही डिपार्टमेंट से होगा। वही व्यवहार अगर एक ही डिपार्टमेंट से होगा तो उसमें कोऑर्डिनेशन भी बहुत अच्छा होगा और इससे जितनी भी प्रक्रिया होगी आगे जाकर वो और तेजी से होने की यहाँ पे एक आशा जग गई है और यही हमारे लिए गुड न्यूज बन सकती है। और इसी तरह की बहुत सारी न्यूज आगे आने वाली है। अगर आपको लगता है कि इसी तरह की न्यूज आपको एक आशा, एक मोटिवेशन देता रहे और आप अपनी पढ़ाई ठीक से करते रहो, तो आपको teaching pariksha के साथ जरूर जुड़ना है। ठीक है, जल्दी से जल्दी से teaching pariksha को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की न्यूज अगर कोई आती है, ताकि जो एक आशा की किरण की तरह हमारे काम कर रही है, ये और हमें मोटिवेट करेंगे और teaching pariksha इसको कवर करते रहेंगी, आप तक पहुंचाती रहेंगी। इसी तरह से अगर कोई नया बच्चा जिन्होंने अभी तक teaching pariksha को नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि इस तरह की अगर कोई भी न्यूज आती है, चाहे कोई भी कवर करे हमारे teaching pariksha की ओर से, आपको तुरंत पता चल जाए। ठीक है जी, तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ये न्यूज आपको समझ में आ गई होगी और एक आशा की किरण, फिर से बोल रहा हूं, एक आशा की किरण हमें दिखाई दे रही है यूपी में। ठीक है, thank you very much.